नमस्कार दोस्तों, आप में से जितने लोग UPI का इस्तेमाल करते होंगे, unified payment interface का, जब भी आप कहीं पर एक जगह से दूसरे जगह पैसा ट्रांसफर करना चाहते हैं तो I am sure कि ये सबसे ज़्यादा बेटर आपको लगता होगा। मतलब जितने भी अगर आप बाकी माध्यम देखिए, एनईएफटी हो गया, आईएमपीएस हो गया, कोई भी आप देख लो, लेकिन जो सबसे बेस्ट सिस्टम है मुझे वो लगता है UPI का। जाहिर सी बात है इसमें लिमिट है, दैट इज 1 लाख से ज़्यादा आप नहीं कर सकते हो, लेकिन स्टिल ये काफ़ी बेटर सिस्टम है यहाँ पर। और अब क्या हुआ है कि भारत का UPI और सेम उसी प्रकार से सिंगापुर के अंदर वहां पर जो PayNow है, दोनों को इंटीग्रेट किया जा रहा है, दोनों को लिंक किया जा रहा है, ताकि काफी आसानी से यहां पर जो ट्रांसफर है पैसे का वो हो सके भारत और सिंगापुर के बीच में। यहां पर आप देख पाओगे India Singapore to link fast payment system. तो इसको हम डिटेल से जानेंगे कि एग्जैक्टली ये है क्या, किस तरह से वर्क करेगा और नियम कानून क्या है, क्योंकि यहां पर हम फॉरेक्स की बात कर रहे हैं, एक जगह से एक देश से दूसरे देश की बात कर रहे हैं, तो उसमें बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस आ जाते हैं। तो उससे रिलेटेड जितनी भी जानकारी है वो मैं आपको यहां पर देने वाला हूं। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप यूपीएससी या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो सिंपली आपको हमारे ऐप को डाउनलोड करना है और वहां पर जाकर जितने भी कोर्सेज हैं काफी कम दाम पर आप उसको अवेल कर पाएंगे या फिर study I Q dot com पर भी विजिट कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली हुआ क्या है, हम क्यों इसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। देखिए ये जो जानकारी है सबसे पहले रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा पिछले हफ्ते ही दिया गया था यहां पर, और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने साथ ही साथ जो, जो सिंगापुर की वहां की अथॉरिटी है उसको कहा जाता है मॉनेटरी अथॉरिटी ऑफ सिंगापुर, उन दोनों ने मिलकर पिछले हफ्ते अनाउंस किया कि हमारा जो फास्ट पेमेंट सिस्टम है दोनों को लिंक किया जाएगा, ऐसा पूरा प्रोजेक्ट हम चला रहे हैं। और ये ध्यान रखिएगा ये पूरी तरह से लागू होगा अगले साल जुलाई के महीने से, जुलाई 2022 से ये आपका लागू होने वाला है। और ये कैसे होगा, भारत का जो UPI है unified payment interface और जो सिंगापुर का PayNow है कुछ वैसा ही आपको देखने को मिलेगा, दोनों को यहां पर लिंक किया जाएगा। तो ये जो लिंक है ये एग्जैक्टली है क्या, उसको थोड़ा और अच्छे से समझते हैं। देखिए ये जो पूरा प्रोजेक्ट है ना, इसके तहत कोशिश ये की जा रही है कि भारत में बैठा कोई व्यक्ति अगर पैसा ट्रांसफर करना चाहता है सिंगापुर में बैठे हुए किसी व्यक्ति को, तो वो काफी आसानी से कर सके। कहने का मतलब है जैसे अभी प्रेजेंट में आप देखोगे तो आप दिल्ली से बैंगलोर कोई पैसा ट्रांसफर करना चाहते हो तो आई थिंक जस्ट एक आईडी की आपको आवश्यकता है कि बैंगलोर में बैठा हुआ कोई पर्सन है, उसका आईडी क्या है, उसका UPI आईडी आप ले लो और दिल्ली से तुरंत वो पैसा वहां पर चला जाएगा। तो ये सिस्टम जिस तरह का है वैसा ही सिंगापुर के साथ हम करने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये जो पूरा प्रोजेक्ट चलाएगा इसके माध्यम से जैसा मैंने बताया कि आपको किसी दूसरे प्लेटफॉर्म के जाने की जरूरत नहीं है। मतलब कि अगर सपोज आप सिंगापुर ट्रांसफर करना चाहते हो पैसा, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वहां का PayNow को भी आपको ज्वाइन करना पड़ेगा और फिर बहुत सारा कॉम्प्लिकेशंस वगैरह उससे गुजरना पड़ेगा। आप सिंपली UPI जो भीम ऐप आप यूज करते हो उसी के माध्यम से आप कर पाएंगे। इसकी वजह से क्या होगा, एक तो जो टाइम है वो बहुत ज्यादा बचेगा, काफी कम होगा, मैं आपको आगे बताऊंगा। इसके अलावा जो कॉस्ट है वो भी काफी हद तक कम हो सकता है। अब एग्जैक्टली होगा नहीं होगा वो तो समय बताएगा, लेकिन कॉस्ट भी काफी कमी आ सकता है क्योंकि हम फॉरेन एक्सचेंज ट्रांसफर की बात कर रहे हैं। भारत से अगर आप रुपी भेज रहे हो तो डॉलर के टर्म में जाता है, फिर वहां पर जाकर सिंगापुर के अलग करेंसी में बन जाता है। तो ये जो ये जो आपका कॉस्ट है उसमें काफी सारे चार्जेस वगैरह लगते हैं, वो कमी आ सकती है।
तो इसमें एक और चीज आपको ध्यान रखना है कि ये जो लिंक किया जा रहा है UPI और वहां का PayNow को, ये बेसिकली भारत की तरफ से एनपीसीआई, आपको पता होगा national payment corporation of India, और singapaore के अंदर एक लिक्विड ग्रुप है, दोनों के बीच में एक प्रकार से पार्टनरशिप के तहत किया जा रहा है। अब इससे एक और फायदा यह होगा कि जो भीम ऐप है, जितने भी यूजर्स हैं भीम ऐप के, वो आगे चलकर 2022 से नॉर्थ एशिया हो गया, साउथ ईस्ट एशिया हो गया, वहां पर काफी आसानी से पेमेंट कर सकेंगे। जो क्यूआर कोड होता है ना, आप उसको स्कैन, कहीं पर आप किसी दूसरे देश में जा रहे हो, वहां पर जाकर आपको पेमेंट करना है, तो सिंपली आपको भीम ऐप का अपना निकालना है, क्यूआर कोड को वहां पर स्कैन करना है और आप पैसे ट्रांसफर कर पाओगे। ये भी एक काफी अच्छी सुविधा हो जाएगी। तो अब यहां पर क्वेश्चन आता है कि प्रेजेंट में किस तरह से ट्रांसफर होता है, उसका नियम कानून क्या है। देखिए, अगर आप भा-, भारत से बाहर किसी दूसरे देश में पैसा ट्रांसफर करते हो, ये आता है आपका अंडर लिबरलाइज्ड रेमिटेंस स्कीम के तहत, एलआरएस, जो कि rbi के द्वारा चलाया जाता है। अब इसमें देखिए होता क्या है कि भारत का कोई भी रेसिडेंट, कोई भी व्यक्ति मैक्सिमम एक साल के अंदर two lakh fifty thousand dollar वो भेज सकता है। ध्यान रखिएगा, two lakh fifty thousand dollar कह रहा हूं, ये रुपी नहीं है। तो ये हर साल मैक्सिमम आप इतना रुपए भेज सकते हो। और करंटली क्या होता है कि आपको बैंक से एक पेपर वगैरह लेना होता है, वहां पर बहुत सारे फॉर्म फिल करने होते हैं, फिर यहां पर बैंक आपको चार्जेस वगैरह बताता है कि ये ट्रांसफर करने का आपको, अ, सपोज आप 1 लाख रुपए ट्रांसफर कर रहे हो तो बैंक हो सकता है आपसे 3,000, 4,000, मतलब काफी ज्यादा हेफ्टी अमाउंट लग जाता है। और स्पेशली छोटे ट्रांसफर के लिए, बड़े ट्रांसफर में तो चलो उतना पता नहीं चलता है, थोड़ा कम भी हो जाता है चार्ज, लेकिन जो छोटे-छोटे ट्रांसफर होते हैं उसमें काफी हेफ्टी, अ, चार्जेस देने पड़ते हैं। उसके बाद आपको नियरेस्ट बैंक जाना होता है, बैंक ब्रांच में जाइए, फिर मतलब आप समझ रहे हो ना, बहुत कॉम्प्लिकेशंस है। और फिर क्या होता है, बैंक जो है वो स्विफ्ट सिस्टम के माध्यम से, आपको याद होगा नीरव मोदी वाला पूरा जब केस चल रहा था पंजाब नेशनल बैंक के साथ, तो उसमें ये आया था वर्ड स्विफ्ट सिस्टम, उसी के माध्यम से फिर ये किया जाता है। अ-, अलग से आप देखिए तो कई सारे बैंक यहाँ पर नेट बैंकिंग के माध्यम से भी फैसिलिटी प्रोवाइड करते हैं। इसके अलावा आप किसी फॉरेन मर्चेंट को क्रेडिट कार्ड के माध्यम से भी दे सकते हो। अलग-अलग सुविधा तो है, लेकिन स्टिल ये सारे प्रोसेस थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड हो जाते हैं। साथ ही साथ UPI की अगर हम बात करें तो UPI के माध्यम से अभी आप ट्रांसफर नहीं कर सकते थे, लेकिन अब आप यहां पर ये लागू होने के बाद कर पाओगे। जहां तक कॉस्ट वगैरह की बात है, मैंने आपको वही बताया कि अभी के लिए कॉस्ट काफी ज्यादा लगता है, लेकिन आगे चलकर देखना होगा कितना कॉस्ट कम होगा नहीं होगा, क्योंकि अगर आप अभी भी रुपी देखोगे ना तो बहुत ज्यादा लिक्विडिटी नहीं है इंटरनेशनल मार्केट में उसकी, ठीक है, तो इसकी वजह से थोड़ा सा कॉस्टिंग बढ़ जाता है इसका। तो देखते हैं आगे क्या होता है कॉस्टिंग का। लेकिन यहां पर टैक्सेस वगैरह के बारे में थोड़ा सा आपको जानना चाहिए। देखिए टैक्सेस क्या होता है ना, मैंने आपको बताया ये जो स्कीम है rbi का, लिबरलाइज्ड रेमिटेंस स्कीम, इसके तहत क्या होता है, जब भी आप money transfer करते हो तो मैक्सिमम आपको मैंने बताया two lakh fifty thousand per year कर सकते हो, उससे ज्यादा नहीं कर पाओगे। अब इसमें क्या होता है कि 7 लाख से ज्यादा जब भी आप ट्रांसफर करते हो तब यहां पर आपके ऊपर 5% टीसीएस लगता है, टैक्स कलेक्टेड एट सोर्स। कहने का मतलब है कि अगर सपोज आपने 10 लाख रुपए ट्रांसफर करना चाहते हो भारत से singapaore या भारत से यूएस, जहां पर भी, तब आपको इसके ऊपर 5% टैक्स देना पड़ेगा। कहने का मतलब है आप जस्ट इमेजिन करो 50,000 रुपए, तो ये काफी ज्यादा हैवी लगता है, ये टैक्स के रूप में है। लेकिन जैसा आपको पता है कि UPI वाला जो ट्रांसफर है उसमें मैक्सिमम आप 1 लाख कर सकते हो। तो हर बार क्या होगा कि जब भी आप UPI के माध्यम से ये ट्रांसफर करोगे और एक साल के अंदर जब आपका ट्रांसफर 7 लाख को क्रैश, अ, अ, क्रॉस करेगा, तब आपको हर बार यहां पर, अ, जो, जो आपका 5% टैक्स है वो, वो पे करना होगा, ठीक है। तो ये भी चीज आपको ध्यान रखना है और बाकी जो चार्जेस वगैरह लगते हैं वो तो थोड़े बहुत देने पड़ेंगे। तो ये पूरा मामला है दोस्तों। तो कंक्लूजन में हम यहां पर क्या कह सकते हैं, देखिए कंक्लूजन यही है कि ये जो UPI और PayNow ये दोनों को जो लिंक किया जा रहा है उसकी वजह से क्रॉस बॉर्डर जो पेमेंट का इंफ्रास्ट्रक्चर है वो इंप्रूव होगा भारत और singapaore के बीच में। और खासकर जो जी ट्वेंटी का अगर आप देखोगे, जो जी ट्वेंटी देश है उसके अंदर फाइनेंशियल इंक्लूजन प्रायोरिटीज रखा गया है, जिसके अंदर बोला गया है कि जो ट्रांसफर किए जाते हैं एक देश से दूसरे देश में वो फास्टर होना चाहिए, सस्ता होना चाहिए, ट्रांसपेरेंट मैनर में होना चाहिए। तो ये सारी चीजों को देखते हुए ये वाला जो स्टेप है वो काफी मददगार साबित होगा। और इसकी वजह से जैसा जो मैंने आपको बताया सबसे बड़ा जो फायदा है वो टाइम, टाइम रिडक्शन और कॉस्ट रिडक्शन ये देखने को मिलेगा। और जहां तक UPI की बात है, मैं आपको बोल रहा था कि काफी अच्छा ग्रोथ हो रहा है हर बार इसका, हर साल के हिसाब से आप देखोगे तो 109% अभी जुलाई के महीने में ग्रोथ देखने को मिली थी, जहां पर 6.1 ट्रिलियन रुपीस का ट्रांसफर किया गया था। तो ये पूरा वीडियो है दोस्तों इंडिया और singapaore का जो, अ, UPI और PayNow को लिंक किया जा रहा है, इससे क्या कुछ होगा वो मैंने आपको बता दिया। जाने से पहले एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन यहां पर आपको बताना है, which of the following are characteristics of treasury bills. सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए ट्रेजरी बिल्स क्या होता है और इसका सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक क्या है ये आपको यहां पर बताना है। इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, आप टेलीग्राम से भी इसका सही उत्तर ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ यूपीएससी या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं, सिंपली आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.